सुनें, चार पंक्तियों के माध्यम से अपनी बात सुरो करता हूँ उसनें कि करे यदि सूरी इर्षया, तम तमाम करेगा कौन, मिलाना साथ सबका हिंद का गुणगान करेगा कौन और सैनिक भी जो डरकर ना लड़े यदि जंग दुस्मन से, सैनिक भी जो डरकर ना लड़े यदि जंग दुस्मन से, तो बोलो जाके सरहत पर अरिहान करेगा कौन, तो बोलो जाके सरहत पर अरिहान करेगा कौन, सब लोग अपनी अपनी प्रत्क्याएं देते रहें जैसे पता चलता रहें आप लोग सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं चलिए एक छंद कुछ छंद रख रहा हूं सुने कि कि स्वेत जैसे रंग में सारंग जैसे जंग में स्वेत जैसे रंग में सारंग जैसे जंग में पांच जन्य संख में छवी अलग दिखाता है है समाई संत में भक्ति ऐसे भगवंत की गंग को भी अपने संग संग ले आता है अखंड भूखंड में प्रताप भी प्रचंड है नेत्र से पतंग भी ननेत्र मिला पाता है व्योम में अनंत तारे बीच उनके एक चंद्र चंद्र बन के हिंद ऐसे जग मगाता है होनी यह जो भी हो आपका स्वागत है पड़ल पर और जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी का अविनंदा ने स्वागत हैं अपनी प्रत्क्राय देते रहें जिससे पता चलता रहें आपनों कैसा लग रहा है एक चंद्र सुने के छुद्र मती को मातम में यूँ ही पहुचा देते अपने देश के बारे में कहता हूं कि छुद्र मती को मातम में यूँ ही पहुचा देते राह में भी अदीस के चच्चु जो गड़ाता है छुद्रमती को मातम में यूँ ही पहुचा दे ते राह में भी अदीस के चच्छु जो गड़ाता है दोस्तों को हम अपने रखते हैं फलक पर कोसता वो कर्म को जो दुस्मनी दिखाता है न चाहते किसी का बुरा जो सोचता है इस का बुरा अगली बार सोचने से खुद ही कत राता है और भ्रांतियां मिटा करके दोस को भूला करके बढ़न सांतीपत पर देश ये सिखाता है बढ़ना सांति पत्थ परतेस यह सिखाता है अब एक गीत रख रहा हूं सुने चोटा सा गीत है तीन अंतरेगा और आपकी प्रतियाएं नहीं आ रहे हैं प्रप्या देते रहे हैं इससे उत्सा वर्धन होता रहे हैं कैसा लग रहा है आपको बताते रहे हैं बीच-बीच में गीत सुने यह भी कैसा परिवर्तन है यह भी कैसा परिवर्तन है सुखे सुखे सावन भादों गिला आखों का अंजन है यह भी कैसा परिवर्तन है और पहला आंतरा सुने की छाया में जाकर बैठ गए लेकिन लगती विक्राल धूप यह सब सहने की आदत है तिल तिल कर जलता सुगढ रूप हम सब कितने लाचार हुए हम सब कितने लाचार हुए किरणों का कैसा नर्तन है यह भी कैसा परिवर्तन है यह भी कैसा परिवर्तन है गलात पड़ा सा खराब है तो कभी राम भगत नेगी बहुत धनिवाद आपका सुने यह भी कैसा परिवर्तन है सुखे सुखे सावन भादो गिला आखो का अंजन है यह भी कैसा परिवर्तन है घर के ही घर को लूट रहे घर के ही घर को लूट रहे हम व्यठित हुए हैं दंगों से चंदन जैसी काया पाकर पीडित हैं रोज भुजंगों से तेरा मेरा इसका उसका यह रोज रोज की अनबन है यह भी कैसा परिवर्तन है सूखे सूखे सावन भादो गिला आखो का अंजन है यह भी कैसा परिवर्तन है यह भी कैसा परिवर्तन है सब चाह रहे हैं उनको भी सब चाह रहे हैं उनको भी फिर एक नया दिन मान मिले सोसित पीडित हर जन जन को उनका पूरा सम्मान मिले जीवन जिसको जीवन कहले क्या सच मुचे साजीवन है यह भी कैसा परिवर्तन है सूखे सूखे सावन भादो कि लाखों का अंजन है यह भी कैसा परिवर्तन है यह भी कैसा परिवर्तन है आप लोग जुड़े उतने लोग देते जाए प्रत्किया कमेंट्स करते जाए इसमें मेरा भी उत्सा परदन होगा आप लोग कमेंट्स करते रहें इसमें और सुने थोड़ा सा श्रंगार्णस की तरफ चलता हूं क्योंकि मेरी मूल विधा है श्रंगार्णस और कुछ दोगों के साथ अपनी शुरुआत करता हूं कि नदिया केली बह रही पीछे छूटा गाउ तट भी बहुत उदास है जो नाविक बिनना आगे लंबी धूप है पीछे छूटी छाओ चलने को मजबूर है हम सब नंगे पाव कबीरा हम सब नंगे पाव कि भादों तक सूखा गया सावन रहा उदास बुझन पाई रात में इन अधरों की प्यास हो भैया इन अधरों की प्यास साजन आकर के गए साजन आकर के गए जसका तस्यह गे बिन बर से बादल गया तपे धरा की दे बिन बर से बादल गया तपे धरा की देर मैं अब कुछ चंद आपके बीज में रख रहा हूं आपके बीज में और उनकी भूमिका सिर्फ इतनी है कि स्रीक्रस्न गोपुल से मथुरा चले गए है और उनके वियोग में रादिका जी गोपियां क्या कहती है क्या करती है उनकी मनोदसा क्या होती है उस प्रस्ट भूमी से जुड़ा जुड़े कुछ चंद आप लोगों के बीच में रख रहा हूं और अपनी प्रत्क्या देते रहें सुने कि साथ साथ घूमते थे साथ साथ जूमते थे साथ साथ कुझ कुझ में बड़ी मजा रही और कहीं कुछ ना अधूरा कृष्ण में समा के पूरा साथ खूब नेह पूर्ण प्यार की समा रही जब से है गए से आम छोड़ सभी काम धाम उनके वियोग में बिचोह गीत गा रही देखू मैं करील कुझ कालिंदी का कूल देखू मैं करील कुझ कालिंदी का कूल देखू मह सखी स्याम की बहुत याद आ रही देखू मैं करील कुझे कालिंदी का कूल देखूं, महसक हिस्याम की बहुत याद आ रही, महसक हिस्याम की बहुत याद आ रही, अप लोग बहुत सांती के साथ सुन रहे हैं, कि कमेंट्स करते रहें और आगे सुने कि जब कि क्रिश्म को गए बहुत समय हो जाता है बिच जाता है लेकिन फिर भी वह वापस नहीं आते तो फिर गोपिया आप क्या कहती है नहीं कहती है कि वीराह से जोड गए नाते सा भी तोड गए नाते सा भी तोड गए वीराह से जोड गए दिल को मरोड के विसार गए सामरे नाते सा भी तोड गए, वी रहस जोड गए, दिल को मरोड के विसार गए सामरे व्यक्त मैं करूँ भी कैसे तन पर कोई जैसे, तीर को चला के मुझे मार गए सामरे नाते सा भी तोड गए, वीराहस जोड गए, दिल को मरोड के विसार गए सावरे प्यक्त मैं करूं भी कैसे तन पर कोई जैसे, तीर को चला के मुझे मार गए सावरे नदिया का पानी खारा रोते रोते हुआ सारा, यमुना के जब से हो पार गए सावरे यमुना के जब से हो पार गए सामरे मिलने की आस रही अधरों में प्यास रही मिलने की आस रही तुमको मनाते हुए हार गए सामरे मिलने की आस रही अधरों में प्यास रही तुमको मनाते हुए हार गए सामरे तुमको मनाते हुए हार गए सामरे बहुत देनेवाद जो लोग प्रत्किया दे रहे हैं और इसी प्रस्टभूम से एक और चंद सुने कि जब कोई साथी बिछड़ जाता है तो उसके वियोग में पागल पंस अच्छा जाता है मन में तो अब वही राधिका जी क्या करती है क्रिशन के वियोग में अब उनका दिमाग काम नहीं करता है तो अब वह करती क्या है शुने कि आसुवन है सुखाए कानलोट नहीं आए मोहन के मोह खुब रोचुकी है राधिका और कानन दुलार का है नेह पर वो प्यार का है प्रेम बीज दिल बीच बोचुकी है राधिका और सारा जग विसराए सिर्फ कान को बसाए क्रस्न क्रस्न की ही हो चुकी है राधिका और काजल लगाए पाउं काजल लगाए पाउं माहुर लगाए आख क्रस्न की दिवानी हो सिखो चुकी है राधिका क्रस्न की दिवानी हो सिखो चुकी है राधिका क्रस्न की दिवानी हो सिखो चुकी है राधिका और इस स्रंखला का आखरी चंद आप लोगों पीइस में रखता हूं का कि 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 वैक दॉस्सिटामी की जब ये पागल पंस अच्छा रहा है राधिका जी रटी ममें तो गोपी। के तो उसको जवाब क्या देती है तो दो पंक्तियों में Gopi कोई राधिका जी से पूछ पयती और फिर दो पंक्तियों में राधिका कुछ उसका उपतर देती है और इस चंद में आपके Chrapc 6 तो아서 से बोली छलिया है स्याम, एक सखी राधिका से बोली छलिया है स्याम, खिलोंने सा दिल मेरा तोड के चला गया, और अब कोई रस जैसी चीजे बाकी नहीं बची, भीके वस्त्र सा हमें निचोड के चला गया, एक सखी राधिका से बोली छलिया है स्याम, खिलोंने सा दिल मेरा तोड के चला गया, और अब कोई रस जैसी चीजे बाकी नहीं बची, भीके वस्त्र सा हमें निचोड के चला गया, राधिका ये बोली तेरा प्यार कच्चे घड़े जैसा, तुझे लगता है युँही फोड के चला गया, पर मेरा स्याम मेरे दिल में समाया हुआ, कैसे कह दूं की मुझे छोड के चला गया, पर मेरा स्याम मेरे दिल में समाया हुआ, कैसे कह दूं की मुझे छोड के चला गया, कैसे कह दूं की मुझे छोड के चला गया, अब बंद करूंगा अपना कावे पाठ, सुनें गेट और आपके अपनी प्रत्क्रिया देते रहे, क्योंकि अब यह मैं आठी गेट पढ़ रहा हूँ, इसके बाद फिर कभी मिलेंगे, सुनें, पंखुरी बिच्छा के पत बुहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, पंखुरी बिच्छा के पत बुहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, आत्म साथ एक दूसरे कर लिया, एक एक पल को हमने इस तरह जिया, लम्ह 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 याद का सवारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, पंखुरी बिच्छा के पत बुहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, प्यार की हमारी वो रंगोली लुट गई, तुम बिदा हुई तुम्हारी डोली उठ गई, लोट के लोट के आ जाओ, मैं पुकारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, पंखुरी बिच्छा के पत बुहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, और आखिरी बंद सुने गेत का, कि एक भी तो नेह की कली नहीं खिली, सिर्फ कंट को भरी सोगात ही मिली, फिर भी तेरी याद को दुलारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, फिर भी तेरी याद को दुलारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, पंखुरी बिच्छा के पत बुहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, राह तेरी रोज मैं निहारता रहा, जिसने लोग जुड़े थे उन सभी का बहुत बहुत आभार बहुत धन्यवाद जितने लोग पटल को फस्थित थे और एक दोहे के साथ अपनी बात को समाप्त करूंगा और फिर कभी मिलेंगे सुने दुआ सुने एक नदिया के तट कभ मिले नदिया के तट कभ मिले पास पास पर दूर ऐसे ही हम तुम रहे मिलने को मजबूर सभी का बहुत बहुत धन्यवाद भाध बहुत बहुत अभाध इसनि लोगों को का बहुत शुक्रिया सब्सक्रिया था और ने तरुका जन्य बहुत अब्मक्ट साथ ने सभी का बहुत आपार धन्यवाद जाहिन फिर मिलते हैं आपसे कभी